योग दिवस पर मंगलवार को मुख्य कारिक्रम चंडीगण में होगा तो देश भर में तमाम और जगों पर योग की धूम रहेगी राजानी नई दिल्ली में साथ जगा योग कारिक्रम हो रहा है मुख्याकर्शन दिल्ली का दिल कनाट प्लेस में होगा जहां 10,000 लोग योग करेंगे इस समारों में शारिरिक रूम से विकलांग 20 प्रतिभागी विशेश प्रतर्शन करेंगे आयूश मंत्राले ने योग के आसनों का 45 मिनट का वीडियो भी तयार कराया है इस वीडियो का इस्तमाल योग के प्रचार प्रसार में किया जा रहा है ताकि कोई भी व्यक्ती इस वीडियो के जरिये योग के तमाम आसनों को आसानी से सीख सके बात तमिल नाडू की करें तो योग दिवस की तैयारियों के सिलसिले में चिन्नेई में सोमवार को करीब 400 बच्चों ने सामोहिक योग किया इन बच्चों ने योग कारनिवाल के तहट लोगों में योग के प्रती जागरुकता के लिए ये प्रदर्शन किया वही महराश्ट्र में भी योग दिवस को लेकर जोरदार तैयारियां चल रही है योग को लेकर हर जाती धर्म के लोगों में उत्सा है नागपुर में अन्ने लोगों के साथ दुनिया की सबसे जोटी महिला का विश्वरिकॉर्ड बनाने वाली जियोती ने भी योग किया नागपुर में ही रविवार को एक योग शिवर लगाया गया जहां बड़ी तादाद में लोगों ने योगा अभ्यास किया बात मत देश की करें तो राचे में योग दिवस का उसा हप पूरे चरम पर है भुपाल में तीन लोगों ने पानी में योग किया सेगडों लोगों ने योग की स्क्रिया को देखा भुपाल में रविवार को भी योग कैम कायोजन किया गया जिसमें हजारों की संख्या में लोगों ने हिस्सा लिया लोगों को बताया गया कि कैसे निरोगी रहने के लिए योग जरूरी है 21 जून को मनाय जाने वाले अंतराश्ट्रिय योग दिवस के मद्दे नजर योगदर सतसंग शाखा आश्रम द्वारा एक्रिया योग ध्यान कारिक्रम का आयोजन रविवार को नौईडा में किया गया इस ध्यान योग कारिक्रम के जरिये लोगों में मेडिटेशन यानी ध्यान को लेकर जागरुकता और जीवन में उसके महत्व के बारे में विस्तार से बताया गया नौसेना भी योग की तैयारियों में चुटी है पश्चमी नौसेना कमान में भी योग को लोगप्रिय बनाने तथा उसके बारे में चागरुमता पैदा करने के लिए योग समेथ कई कारेग्रमों का आयोजन किया गया देश भर में योग की तैयारिया है और धर्म गुरुगों का मानना है कि योग का धर्म से कोई लेना देना नहीं है 57 केंद्रिय मंत्री देश भर में योग की अलख जगाएंगे तमाम मंत्री सरकार द्वारा देश भर में आयोजित किये जा रहे विभिन कारेक्रमों का नित्रित्व करेंगे कारेक्रम का नित्रित्व करने का जिम्मा जिन 57 मंत्रियों को सौपा गया है उनमें ग्रह मंत्री राजनात सिंग, वित्मंत्री अरुन जेटली, रक्षा मंत्री मनुहर पारिकर और मानव संसाधन विकास मंत्री स्पृती रानी शामिल है इस साल के कारेक्रमों की श्रंखला में योगा भ्यास, कारेशालाएं और संगोष्ठियां शामिल है न्यूजनाइट डेस्क, डीडी न्यूज न सिर्फ देश में बलके कल अंतराश्य योग दिवस के मौके पर पूरी दुनिया में तैयारियां चल रही है दुनिया के 191 देशों में कल योग के कई कारेक्रमों का आयोजन किया जा रहा है अंतराश्य योग दिवस को लेकर पूरी दुनिया में उत्साह नजर आ रहा है संगोष्ठिय में भी योग दिवस की पूरी तैयारी चल रही है नियोग में संग्तराश्टर ने अपने मुख्याले की इमारत पर योग दिवस को लेकर एक तस्वीर प्रोजेक्ट की है इस तस्वीर में एक महिला परवत आसन करती नजर आ रही है और तस्वीर के नीचे लिखा है इंटरनेशनल डे ओफ योगा इस अवसर पर दक्षणी सुडान, कॉंगो और लिबनन जैसे देशों में 13 जगह पर मौझूद भारती य शांती रक्षक दल भी योग कारिक्रमों में हिस्सा लेंगे यही नहीं संयुक्त राष्ट्र में भारती य दूतावास की ओर से जेएफ के अंतराष्ट्री हवाई अड़े और नियॉक हवाई अड़े पर भी योग कारिक्रमों की व्योस्ता की गई है संयूक्त राष्टर में विभिन देशों की राजदूत और राजनैक इस मौके पर योग से जुड़े अपने अनुभव को बांटने वाले हैं कि कैसे उनकी जिन्दगी में असरकारी बदलावाया युएन जनरल एसेमली के अध्यक्ष मौर्गेन्स लेफ्टोप वी इस कारिक्रम में मौजूद होंगे यहाँ सांस्कृति कारिक्रम भी आयुजित होगा जिसमें बिटेन की मशूर सिंगर तानिया वेल्स संस्कृत शलोकों की संगीत मैं प्रस्तूति देंगी इशा फाउंडेशन के संस्तापक और आध्यातमिक गुरु जग्जी वासुदेव की अगवाई में योग कारिक्रम भी होगा संयुक्तराष्ट्र में भारत के इस्ताइदूद सेयद अकबरुदीन ने बताया कि संयुक्तराष्ट्र मुख्यालाई में आयुजित कारिक्रम में 135 देशों के प्रतिनिधी हिस्सा लेंगे कि ब्रतिने करिक्यों कि दितना हम से से सकते हो लेडियό Girls Kingdom 6 को से रूछ काजिए की करता है behavior क्या अग्あन्यार प्र McMित्या हिस्सा आग्यो भार्ष्ट प्रगल पूरी दुनिया में यमन और लीबिया को छोड़ कर 191 देशों में भारतिय दूतावास, योग कारिक्रम आयोजित कर रहे हैं पाकिस्तान में भी योग दिवस की तयारियां चल रही हैं पाकिस्तान के इस्लामाबाद इस्तित भारतिय उचायोग में भी अंतराश्ट्रिय योग दिवस की तैयारियों के मौके पर दूतावास के कर्मचारियों ने योग का अभ्यास किया। मैक्सिको शहर भी योग के रंग में रंगा दिखाई दिया। यहां अंतराश्ट्री ये योग दिवस मनाने की पूरी तयारी चल रही है, जिसमें करीब 4000 लोग हिस्सा लेंगे। यहां के इस्तानिय लोगों में योग को लेगर काफी उत्साह है। कुल मिलाकर पूरी दुनिया योग के रंग में रंगती नजर आ रही है और कहीं न कहीं इस महान भारतिय धरुहर को दुनिया भर में फैलाने के लिए अंतराश्ट्रिय योग दिवस मनाने का मकसद भी काम्याब होता नजर आ रहा है। न्यूज नाइट डैस्क डीडी न्यूज